ना लोकसभा ना विधानसभा, सबसे बड़ा ग्राम सभा को सरना कोड ले करके दिल्ली से आकर के हमें दे करके जाएँगे। ये सरकार की कोई ज़रूरत नहीं है कि अगर हम विधानसभा जाते हैं तो मेरा गांव का ग्राम सभा और हमारा जो अपना आदिवासियों का स्वशासन व्यवस्था, जो पढ़ा व्यवस्था है, उसे मैं पूर्ण रूप से मजबूत करने का काम करेंगे। झारखंड के आदिवासी मूलवासियों से यही मेरा कहना है कि आप सशक्त रहिए, समझदार बनिए। भाजपा में जाकर के चाहे वो कितनों बड़ा विद्वान हो, भाजपा का नौकर मालिक का ही बात सुनेगा, जनता का बात नहीं सुनेगा। इसलिए जनता से हम कहना चाहेंगे, ऐसे लोगों से बचना है।
नमस्कार, जोहार। आप देख रहे हैं GN BHARAT. इस वक्त हम मांडर विधानसभा क्षेत्र में है और मांडर विधानसभा क्षेत्र की जो स्थिति है वो अलग स्थिति है, क्योंकि ये जो इस जगह है वो आदिवासी बहुल जगह है और इस जगह पर जो है जो मांडर विधानसभा प्रत्याशी, जो भारतवादी आदिवासी पार्टी के प्रत्याशी है जाग्रे उरांव जी, इनके द्वारा जो है एक सभा की गई है। जनसंपर्क अभियान चलाया जा रहा है, लोगों से जो है मिल रहे हैं, लोगों को ये समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि ये जो है उनके पक्ष में किस तरह से काम करेंगे। तो सीधा जुड़ते हैं जाग्रे उरांव जी से और उनके चुनावी मुद्दों को जानते हैं। जाग्रे उरांव जी, सबसे पहले तो हमारे चैनल में स्वागत।
आपकी चैनल को आपका सब्सक्राइबर, फॉलोअर्स और आपके डायरेक्टर्स सभी को जोहार। और मेरे मानव विधानसभा के आम जनता, जितने भी हमारे समाज के पहाड़ा राजा से लेकर के गांव के जितने भी गांव चलाने वाले व्यक्ति, हमारे जो बुजुर्ग पहान, मुंडा, महतो, पनभारा, सोसारी, पुजार, कोटवार, सभी को जोहार।
दादा, एक बात बताइए कि आपके जो चुनावी मुद्दे हैं क्या हैं, क्योंकि सारे लोग जो है वादे करते हैं, चुनावी वादे करते हैं कि हम विकास करेंगे, लोगों के परिवर्तन करेंगे, आदिवासियों की स्थिति ठीक करेंगे, तो आपके चुनावी मुद्दे क्या हैं?
मेरे <clears throat> पहला चुनावी मुद्दा ये है, मैं इसलिए चुनाव लड़ लड़ रहा हूँ कि आज तक जितने भी पार्टियां आई, सभी पार्टियां मुझे, मेरे आदिवासी समाज को धोखा देने की काम की है, उनको ठगने की काम की है।
और हमारे कभी भी मेरा पूर्वजों के मान सम्मान को वापस लाने की बात नहीं की है। मेरा पुरखा का जो हमारा पुरखा के जो सम्मान मिले थे, उनका बात नहीं की थी। इसलिए हम आज चुनावी मुद्दा में आए हैं कि मेरा पहला मुद्दा है कि अगर हम विधानसभा जाते हैं तो मेरा गांव का ग्राम सभा और हमारा जो अपना आदिवासियों का स्वशासन व्यवस्था, जो पढ़ा व्यवस्था है, उसे मैं पूर्ण रूप से मजबूत करने का काम करेंगे। और मेरे एक एक जनता को जो आज तक ठगा गया है, जो कि विकास के नाम पर सरना बाउंड्री कर देता है, नल्ली ढोड़ा बना देता है और उसे अगर विकास समझता है तो हम इसे विकास नहीं समझते हैं। हम विकास, वो विकास करना चाहते हैं जो मेरा खोया हुआ सम्मान को वापस लाना चाहते हैं, मेरा संस्कृति, भाषा, मेरा शिक्षा को वापस लाना चाहते हैं, जो कि आज हमारे बीच जितने भी आज तक हमारे स्कूलों में पढ़ाई कराया गया, जो कि जिस तरह से अगर पैसा गिनना है तो मैथ गणित को पढ़ना ज़रूरी है, अगर हेलीकॉप्टर एरोप्लेन बनाना है तो वैज्ञानिक साइंटिस्ट बनना ज़रूरी है, अगर डॉक्टर बनना है तो विज्ञान पढ़ने की ज़रूरत है। उसी तरह आज हम अपना एक लड़ाई लड़ रहे हैं, अस्तित्व की लड़ाई, कि मेरा भी पूर्वजों के द्वारा जो मेरा अपना धरोहर के रूप में जो हमारे लिए दिया गया था, जो हमारा भाषा, संस्कृति, हमारा सभ्यता, हमारा जो पुरखा के द्वारा जो दिया गया हमारा जो नेग नियम रूढ़ी प्रथा, उसको हम अपना मजबूत करने के लिए आए हैं। अगर हम जिस दिन ये हमारा ग्राम सभा को मजबूत कर लेंगे, हमारा पाढ़ा को मजबूत कर लेंगे, उस दिन हमें ये सरकार की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरा खुद की सरकार आदिवासी राज्य में, आदिवासी बहुल क्षेत्र में साफ साफ संवैधानिक अधिकार मिला हुआ है कि आदिवासियों का अपना राज है और उस राज को चलाने के लिए हर आदिवासी क्षेत्र में उसका अपना शासन को चलाने के लिए हर गांव-गांव में अपना अपना जो एक विशेष व्यक्ति है उनको चुना गया है।
अच्छा जागरे जी, जिस तरह से हमने आपने बात किया, आदिवासियों के विकास की बात कही है, तो कहीं ना कहीं स्थानीय मुद्दे हैं और सरना धर्म कोड है, इसको लेकर भी क्या कहेंगे?
देखिए, मैं सबसे पहले सरना कोड के बारे में बोलना चाहूँगा कि आज तक जितने भी पार्टियां आई, कांग्रेस, भाजपा, जेएमएम कुछ भी है, लेकिन सरना कोड को एक मुद्दा, चुनावी मुद्दा बना करके ही आते हैं, उनका निराकरण आज तक नहीं कर पाए हैं। हमारा कहना ये है, अगर भाजपा को लगता है कि आदिवासी समाज को ये सरना कोड जरूरी है, सरना कोड के बिना अधूरा जीवन आदिवासी समाज जी रहा है, तो भाजपा क्यों नहीं देती है मेरा आदिवासी समाज का अपना आइडेंटिटी? मैं ये कहना चाहते हैं।
अगर आज मुड़मा जतरा शक्ति खूटा में आकर बड़े बड़े नेता आते हैं बीजेपी से और बंद कमरा में आश्वासन देते हैं, क्या देते हैं किसी को पता। भाजपा के बड़े नेता जो हमारे लिए एक आश्वासन दे के गए हैं, आश्वासन देते देते हमको उन्नीस सौ बावन से अभी तक आश्वासन दे रहे हैं, तो हम कितना दिन आश्वासन लेंगे। हमारा जिस दिन ग्राम सभा मजबूत होगा, जो मेरा अपना पुरखा का शासन व्यवस्था पढ़ा सरकार मजबूत होगा, उस दिन हमको सरना कोड ले करके दिल्ली से आकर के हमें दे करके जाएंगे, ये मेरा कहना है। इसलिए मेरा आदिवासी समाज से और झारखंड के आदिवासी मूलवासियों से यही मेरा कहना है कि आप सशक्त रहिए, समझदार बनिए। उसके बाद एक एक वोट का अधिकार है आपका वोट देने का, उसके बदले में अधिकार लेने का क्षमता रखिए, तभी जाकर हम लोग आगे बढ़ेंगे।
जागरे जी, आ, कांग्रेस ने अपने प्रत्याशी के रूप में वर्तमान जो विधायक है शिल्पी नेहा तिर्की, इस क्षेत्र की जिस तरह से उन्होंने बात कही है कि इस बार अगर जीतेंगे, जनता का आशीर्वाद अगर प्राप्त होता है तो मांडर विधानसभा क्षेत्र को और भी विकसित करेंगे, क्या कहना?
ये तो हम लोग उसका पिताजी के समय से भी सुनते आ रहे हैं। उनका पिताजी 2004 में जीते थे और शिक्षा मंत्री, युवा का कला संस्कृति खेल कूद इतने सारे विभाग रखे थे। अगर उन्हीं का पुत्री है, उनका पिताजी को जब नहीं कर पाए तो उनका पुत्री क्या करेगी? ऐसा हम समझते हैं। ये सारे जुमला है। अगर करना होता तो 2004 में जब शिक्षा मंत्री बने थे, वो हमारे स्कूल खोलते, जो कि हमारा भाषा, हमारा संस्कृति, हमारा कल्चर सभी को रख, संरक्षित करने के लिए काम करते। अगर उनको इतना चिंता थी तो हर प्रखंड में एक एक अच्छा स्टेडियम होता और इस उस स्टेडियम से हर वर्ष एक ग्यारह खिलाड़ी को नेशनल खिलाते, तब जानते हम उनका विकास किए हैं। लेकिन ये ऐसा नहीं करेंगे। उनको मालूम है कि आदिवासी समाज बेवकूफ़ है, आदिवासी समाज गरीब है, बस इन लोगों को लालीपॉप दो दे के ठगते रहो और ये कभी आवाज़ नहीं उठा पाएगी, उनको हमेशा दबाते रहो। लेकिन मैं कहना चाहता हूँ कि मैं पहला व्यक्ति हूँ कि मैं किसी से डर भय नहीं रखता हूँ। मेरा समाज मेरा पीछे है और हम समाज के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं, ये जल जंगल जमीन की लड़ाई लड़ रहे हैं और मेरा पुरखा का शान और आन के लिए लड़ रहे हैं, मेरा पूर्वजों को उनका मान सम्मान दिलाने के लिए लड़ रहे हैं। इसलिए मैं किसी से डरने वाला नहीं हूँ।
भाजपा के प्रत्याशी सनी टोप्पो भी जो है चुनावी मैदान में है, किस तरह से देखते हैं उनको प्रतिद्वंदी के रूप में?
उनको क्या बोलेंगे, हम लोग तो देख ही रहे हैं भाजपा क्या है। आज भाजपा में चले जाते हैं और अपने आप को आदिवासी कहलाते हैं। आज आदिवासी समाज सभी को आज जान जानकारी हो रहा है और जान पा रहे हैं कि हमारा असली आदिवासी कौन है। यदि अगर हम आदिवासियत की बात करते हैं तो मेरा खुद का अपना एक पारंपरिक व्यवस्था है, उस पारंपरिक व्यवस्था को ही राजनीतिक में क्यों डेवलपमेंट नहीं किए?
वो तो खुद ही एक नौकर बनने के लिए गए हैं पहले भाजपा में जाकर के, चाहे वो कितनों बड़ा विद्वान हो, भाजपा का नौकर मालिक का ही बात सुनेगा, जनता का बात नहीं सुनेगा। इसलिए जनता से हम कहना चाहेंगे, ऐसे लोगों से बचना है और उनसे सवाल और जवाब करना है। हम मानते हैं कि वो आदिवासी सीट से लड़ रहे हैं, आदिवासी हैं, लेकिन वो आदिवासी तब तक रहते हैं जब आदिवासी खोड़ा में रहते हैं, ना कि दूसरा लोगों का खोड़ा में घुसने के बाद, उनका गुण गान गाने के बाद वो आदिवासी नहीं रह जाते हैं। इसलिए हम बोलते हैं कि ऐसे लोगों से बचना है। आम जनता को अपील करते हैं कि ये सारे चीज़ों को पहचानना है और आज हमें एक एक मतदान को दान में नहीं अधिकार में देना है और उसके बदले अधिकार लेना है। जिस दिन अगर हम आम जनता इस चीज़ को समझ गए, उस दिन सारे नेता का हिकड़ी दुम हो जाएगा।
क्योंकि देखिए, भारत आदिवासी पार्टी जो है वो आदिवासियों की बात करने के लिए पार्टी का निर्माण हुआ है, तो ऐसे में आदिवासियों के विकास के लिए क्या कुछ करेंगे अगर आप विधायक बनते हैं तो?
अगर हमको जनता चुनती है और एक मौका देती है, विधानसभा हम घुसते हैं, तो सबसे पहले हम मेरा सिस्टम को ठीक करेंगे, जो कि आज ग्राम सभा का बिना अनुमति का पुलिस प्रशासन से लेकर के ब्लॉक सीओ बीडीओ जो अनाप शनाप काम कर रहे हैं, और जबकि यही संवैधानिक अधिकार मिला हुआ है, मेदांता जजमेंट है 18 अप्रैल 2013, ना लोकसभा ना विधानसभा, सबसे बड़ा ग्राम सभा, फिर ग्राम सभा का नियम पालन को ये क्यों नहीं मानते हैं? इससे सबसे पहला मेरा सवाल विधानसभा में रहेगा और जिस जब तक जवाब नहीं देंगे तब तक विधानसभा में सत्र नहीं चलेगा, ये मेरा वादा है।
हमारे चैनल से बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
चलिए, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद कि इतना दूर आए, हमारा खबर लिए और एक एक व्यक्ति को आज अपना खबर के माध्यम से मेरा बातों को पहुंचा रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जोहार।
तो ये थे भारत आदिवासी पार्टी के प्रत्याशी जाग्रे उरांव जी, जिन्होंने अपनी बातों को इस तरह से रखा है जो आदिवासियों के हित में है, और उन्होंने ये बड़ी बात कहते हुए कहा है कि अगर जनता इनको चुनती है विधायक के रूप में तो सबसे पहला काम जो है ग्राम सभा को मजबूत करेंगे। तो वहीं उन्होंने अपने प्रतिद्वंदियों को भी कड़ी चुनौती देने की बात भी कही है। मांडर से GN BHARAT के लिए मैं मोहन कुमार।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।